सो जय हिंद दोस्तों, वेलकम बैक। तो Windows 10 या Windows 11, अब 2023 ख़त्म पे 2024 आने वाला है और अभी भी आप में से कई लोगों के दिमाग में होगा कि क्या आपको Windows 10 के साथ जाना चाहिए, कंटिन्यू करना चाहिए या Windows 11 में स्विच करना चाहिए, या तो फिर Windows 12 भी जो लॉन्च होने वाला है, एक्सपेक्टेड है जून 2024 में, क्या उसका वेट करना चाहिए। अगर इस तरह के आपके सवाल दिमाग में हैं और आपने काफ़ी वीडियोस देखी, अभी भी आप कंफ्यूज हैं, तो मेक श्योर इस छोटी सी वीडियो को यहाँ पे आप पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं आपके दिमाग में जो भी डाउट है वो क्लियर करूँगा ताकि आपको आसानी से आपको समझ में आए कि आपको किस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ यहाँ पे जाना चाहिए। तो चलिए विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइस मैं आपको यहाँ पे क्लैरिफाई करता हूँ कि मैंने यहाँ पे पर्सनली क्या एक्सपीरियंस किया, ताकि आपको और ज़्यादा समझ में आए जो मेरा पर्सनल यहाँ पे रिव्यू है। तो मैं अभी कुछ 8 से 9 महीने पहले मैं Windows 10 को ही यूज़ कर रहा था और वहाँ पे मैं गेमिंग करता था, एडिटिंग करता था। गेमिंग की बात करें तो लाइक वैलोरेंट है, कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह गेम खेलता था और वंडरशेयर फिल्मोरा वीडियो एडिटर यहाँ पे यूज़ करता था। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी Windows 10 में, सब कुछ स्मूथ चल रहा था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। लेकिन जैसे आपके दिमाग में है कि यार Windows 11 आया है, Windows 11 आया है, अपग्रेड करना चाहिए, वैसे ही मेरे दिमाग में भी था कि यार चलो ट्राई करते हैं, कुछ नया ट्राई करते हैं। और मैंने भी Windows 11 में अपग्रेड किया और अपग्रेड करने के बाद, अपग्रेड करने से पहले इनफैक्ट मैंने काफ़ी चीज़ों का जो है यहाँ पे बेंचमार्क किया था कि मुझे कंफर्म रहे कि मैं अगर Windows 11 में स्विच कर रहा हूँ तो क्या वो मेरा राइट डिसीजन होगा कि नहीं होगा। तो एडिटिंग करते वक्त जो मेरा एक्सपीरियंस था, गेमिंग करते वक्त Windows 10 में जो मुझे फ्रेम रेट मिल रहा था उसका मैंने एक चार्ट बनाया, उसको सेव करके रखा। फिर जब मैंने Windows 11 में स्विच किया और सेम गेम को ट्राई किया तो मुझे फ्रेम रेट में यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला Windows 11 में। अगर मुझे वैलोरेंट में 89, 88 का एफपीएस मिल रहा था तो मुझे वो 90 प्लस देखने को मिल रहा था Windows 11 में। अब वहाँ पे मैंने कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस भी नहीं किए थे, जैसे Windows 10 था बस मैंने स्विच कर लिया था और ये सारे परफॉर्मेंस मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहे थे। अच्छा, अगर मैं आपको बताऊँ अपनी पीसी की कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पे मैं AMD Ryzen का five seven five seven zero zero G with inbuilt graphic card जो आता है वो यूज़ कर रहा हूँ। सिक्सटीन गीगाबाइट की रैम थी, पाँच सौ बारह G B N V M E S S D है मेरे कंप्यूटर में। तो आप कह सकते हो कि एवरेज या अच्छा यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन है मेरे पीसी का, तो मुझे यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आई। अब यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ, ये सब कुछ डिपेंड करता है कि आपके पीसी या लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन क्या है। अगर आप कोई लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं या ऐसा पीसी यूज़ कर रहे हैं जिसकी कॉन्फ़िगरेशन एवरेज प्रोसेसर की है, या आपकी रैम जो है वो फोर गीगाबाइट या एट गीगाबाइट या इसके आसपास की है, तो मैं नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप जाइए Windows 11 के साथ। देखिए, अगर अभी भी हम बात करें तो Windows 10 जो है लो एंड पीसी के लिए काफ़ी अच्छा है, आपको अच्छा परफॉर्मेंस देगा। और अगर आपके पास हाई एंड पीसी है, अगर एक अच्छा सीपीयू है एएमडी का या इंटेल का, आप 16 गीगाबाइट या 32 गीगाबाइट की रैम रखते हैं, एनवीएमई की एसएसडी रखते हैं, ओवरऑल अगर आपका अच्छा कॉन्फ़िगरेशन का पीसी है यहाँ पे, तो बिल्कुल Windows 11 के साथ यहाँ पे आप जा सकते हैं। और जब से Windows 11 आया है गाइस, ट्रस्ट मी, इन्होंने बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया है। तो जो बग आपको पहले देखने को मिलता था वो बग अब आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं स्विच करने का और अगर आपके पास अच्छी कॉन्फ़िगरेशन है आपके कंप्यूटर में, तो बिल्कुल आप यहाँ पे स्विच कर सकते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल एवरेज यहाँ पे या लो एंड पीसी यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, तो मैं यही रिकमेंड करूँगा एज ऑफ नाउ आप Windows 10 के साथ ही यहाँ पे स्टिक रहिए। अच्छा, कुछ चीज़ें और भी गाइस हैं जो मैं आपसे यहाँ पे डिस्कशन करना चाहूँगा कि मैंने उस पर पर्सनली बहुत सारी वीडियोज़ भी बनाई हैं कि आपको Unsupported hardware पे कैसे Windows 11 को install करना चाहिए। हालांकि वो प्रॉपर्ली काम करता है, लेकिन मैं अगर आपको मेरा जो पर्सनल रिकमेंडेशन मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप ऐसे डिवाइस में Windows 11 को यूज़ करिए जहाँ पे TPM सिक्योर बूट नहीं है या आपका लो एंड पीसी है, फिर भी आप अगर आप फोर्सफुली Windows 11 को install कराते हैं, आप इंजॉय तो कर पाएंगे, लेकिन वो परफॉर्मेंस शायद आपको ना मिले जो आपको Windows 10 में मिल रहा था। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आपको दिमाग में रखना है। अगर फिर भी आप चाहते हो कि आप Windows 11 की थीम को एंजॉय करो, आप Windows 11 को ही एंजॉय करो, तो आप जो है कस्टम ISO के साथ जा सकते हैं। लाइक रेवी OS है, TINY 11 है, AtlasOS है, उस पर भी मैंने वीडियोस बनाई है, आप उसको चेकआउट कर लीजिए। अगर आपका लो एंड पीसी है और आप Windows 11 को एंजॉय करना चाहते हैं तो इन कस्टम ISO के साथ जा सकते हैं, जो कि आपको ना ही बेस्ट परफॉर्मेंस देगा बल्कि आपको एक अच्छी गेमिंग भी कराएगा। ठीक है, तो बस आपको ओवरऑल इन्हीं सारी चीज़ों का ध्यान में यहाँ पे रखना है कि अगर आप Windows 11 यूज़ कर रहे हैं आज के टाइम पे, अगर आपका ठीक ठाक पीसी है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब ये सिर्फ एक मिथ रह गई है कि आदमी कहता है यार Windows 11 में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। शुरू में थी, I agree. अभी के टाइम में मैंने आपसे बताया कि मुझे 7 से 8 महीने हो गए, मुझे 6 महीने पहले एक ब्लू स्क्रीन का एरर आया था जो ईजिली फिक्स हो गया था। उसके बाद से अभी तक मुझे Windows 11 में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। सो दैट्स ऑल गाइज, आज के लिए इतना ही। बस ये बेसिक चीज़ जो मैंने आपसे यहाँ पे बताई, जो कॉन्फ़िगरेशन है, यही आपकी हेल्प कर सकता है आपको डिसाइड करने में कि आपको स्विच करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। इसके अलावा आप चाहे जितना डीप रिसर्च कर लीजिए, आपको सिर्फ कंफ्यूजन के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है। बाकी मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि जो मैंने आपसे यहाँ पे बातें शेयर करी वो आप कितना इससे अग्री करते हैं। अगर आपकी पर्सनल खुद की कुछ राय है, कुछ खुद की सजेशन है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हम मिलेंगे गाइज नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.